कल रिलायंस के रिजल्ट्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे आए हैं और काफ़ी सारे लोग ये एस्टिमेट लगा रहे हैं कि रिलायंस को ऊपर जाना चाहिए। बट मैं आप लोगों को एक छोटी सी चीज़ बता देता हूँ कि हिस्टोरिकली ऐसा नहीं हुआ है। जब जब रिलायंस के रिजल्ट्स अच्छे आए हैं या ख़राब आए हैं, उसका जो इम्पैक्ट होता है वो ऑपोजिट देखने को मिलता है उस वीक में, राइट। तो मैं आप लोगों को पिछले कुछ ऐसे इंस्टेंसेस बता देता हूँ जहाँ पे रिलायंस के रिजल्ट्स पॉजिटिव आए बट मार्केट अगले तीन या चार दिनों में नेट नेगेटिव ही रहा। यहाँ पर ये आप ग्रीन देख रहे हो, अर्निंग्स का साइन आता है, ये ग्रीन है मतलब कि रिजल्ट्स में सरप्राइज आया है, राइट। अब यहाँ पर अगर आप अर्निंग्स को देखोगे तो यहाँ पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। यहाँ पे रेवेन्यू जो ये लोग एस्टिमेट कर रहे थे उसके अंदर भी 40 बिलियन का सरप्राइज देखने को मिला था और परसेंटेज ऊपर अर्निंग्स के अंदर भी 1.56 ईपीएस का हम लोगों को सरप्राइज देखने को मिला था। बट अगर आप उस दिन की नेक्स्ट डे की कैंडल देखोगे, क्योंकि यूजुअली जो होते हैं रिजल्ट्स शाम को अनाउंस होते हैं तो नेक्स्ट डे पर अफेक्ट पड़ता है, तो बहुत बड़ी एक रेड कैंडल हम लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिली है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये आपको नेक्स्ट डे बहुत ही बड़ी एक मेजर रेड कैंडल देखने को मिली है अर्निंग्स के नेक्स्ट डे, राइट। अच्छा, और अगर हम पास में जाएं जहां पर हमको ग्रीन ईपीएस देखने को मिला है, it is around here, okay. यहाँ पर भी हमको रेवेन्यू के अंदर बहुत बड़ा सरप्राइज 71 बिलियन का सरप्राइज देखने को मिला है और ईपीएस में भी 4.4% का सरप्राइज देखने को मिला है। बट if you see तो हम लोग को उस दिन की नेट कैंडल नेगेटिव और फॉलोअप डेज भी हमको नेगेटिव देखने को मिले हैं, मतलब कि एक प्रॉफिट बुकिंग हम लोग को देखने के लिए मिलती है। सिमिलरली यहाँ पे जो रिजल्ट्स हैं it is in green, okay. Surprise आप देख सकते हो, जो अर्निंग्स में है वो 17% का सरप्राइज है, बहुत ही ज्यादा वेरिएशन है जितना एस्टिमेट किया था उससे। बट स्टिल आप देखो तो net red candle, follow up day red candle, उसके अगले दिन रेड कैंडल एंड पांच कंसेक्यूटिव डेज रेड कैंडल और टॉप से लेके आई थिंक ये जो ओवरऑल इसने नीचे का मूव दिया है it was around 15%, Reliance fell 15% in 5 days. तो इट इज नॉट नेसेसरी कि अगर जो रिजल्ट्स हैं वो ग्रीन आ जाए, नॉट नेसेसरी क्या हम लोगों ने अब तक ये तीन चार इंस्टेंसेस देखे हैं, हर इंस्टेंस के अंदर अगर आप देखो यहाँ पे ये अर्निंग्स शाम को इन्होंने अनाउंस की होंगी और नेक्स्ट डे आप देखो बहुत ही बड़ी एक मेजर रेड कैंडल और उसके अगले दिन मेजर रेड कैंडल। तो मैंने आपको चार पांच इंस्टेंसेस दिखा दिए हैं जब अर्निंग्स पॉजिटिव आई हैं और मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। तो इस जुगाड़ में बिल्कुल भी मत बैठना कि रिलायंस की वजह से NIFTY ऊपर जाएगा या मार्केट पॉजिटिव हो सकता है। If anything Reliance should fall tomorrow. आप लोगों की क्या राय है मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। आपसे मिलता हूं मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye, peace out.